ओम महालक्ष्मी नमो नमः। गुरुवार को करेंगे अगर ये पांच उपाय, पैसों की समस्या हो जाएगी दूर। दोस्तों, आज के समय में पैसों की तंगी का सामना करते हुए जीवन जीना बड़ा ही मुश्किल हो गया है। आसमान छूती महंगाई के बीच अगर आर्थिक तंगी को झेलना पड़े तो रातों की नींद उड़ना स्वाभाविक है। अगर आप भी आर्थिक परेशानी से दो चार हो रहे हैं और पैसों की तंगी लगातार बनी हुई है, कई कोशिशों के बाद भी अगर धन संबंधी मामलों में आपको सफलता नहीं मिल पा रही है तो ऐसी सूरत में गुरुवार के दिन कुछ विशेष उपाय करने चाहिए। गुरुवार का दिन भगवान विष्णु जी का माना गया है। अगर भगवान विष्णु आप पर प्रसन्न हो जाए तो उनकी कृपा हो जाए, साथ ही उनकी धर्मपत्नी देवी लक्ष्मी भी प्रसन्न हो जाती है। इसके साथ ही गुरुवार का दिन देवगुरु बृहस्पति जी का भी माना जाता है, जो कि बुद्धि के कारक है। अगर आपके पास सद्बुद्धि रहती है तो हर कार्य में सफलता प्राप्त होती है। आप भी आर्थिक समस्या का निदान चाहते हैं तो कुछ उपाय है जिन्हें गुरुवार के दिन कर अपने जीवन की गाड़ी को दोबारा पटरी पर लाया जा सकता है। गुरुवार के दिन एक पीपल का पत्ता ले और उसे साफ पानी से धोकर शुद्ध कर ले। अगर गंगा जल से पवित्र कर सके तो बहुत उत्तम होगा। इसके बाद पत्ते पर रोली या सिंदूर की मदद से ओम श्रीम ह्रीम श्रीम नमः लिख दे। इसके बाद पत्ते को अच्छी तरह से सुखा ले। जब पत्ता सूख जाए तो उसे अपने पर्स में रख ले। इसके साथ ही पर्स में मां लक्ष्मी के स्वरूप चांदी के सिक्के को भी रखे। धार्मिक मान्यता के अनुसार इससे भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी प्रसन्न हो जाते हैं और पर्स कभी खाली नहीं रहता है। साथ ही दोस्तों, गुरुवार के दिन केले के वृक्ष की पूजा करें। अब जानते हैं गुरुवार के दिन किए जाने वाले दूसरे उपाय के बारे में। गुरुवार के दिन केले के वृक्ष की पूजा करें। मान्यता है कि केले के पेड़ में भगवान विष्णु जी का वास होता है। गुरुवार के दिन केले के पेड़ की पूजा करने से भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं। इससे भक्तों के जीवन में सुख समृद्धि का वास हो जाता है। अब जानते हैं गुरुवार के दिन किए जाने वाले तीसरे उपाय के बारे में। तांबे के पत्र पर कुबेर यंत्र या श्री यंत्र अंकित कर अपने पर्स में रखें।
कोषाध्यक्ष कुबेर को स्थायी धन का देवता माना गया है। उनकी कृपा से धन का संचय होता है। उनकी कृपा से धन की कमी दूर हो जाती है। अब जानते हैं गुरुवार के दिन किए जाने वाले चौथे उपाय के बारे में। आर्थिक तंगी को दूर करने के लिए गुरुवार के दिन गोमती चक्र, केसर और हल्दी का टुकड़ा या कौड़ी, इनमें से कोई एक चीज को अपने पर्स में रख ले। इस विशेष उपाय से आपके पर्स में हमेशा पर्याप्त धन बना रहेगा। ये सभी चीजें समृद्धि की कारक मानी जाती है। अब जानते हैं गुरुवार के दिन किए जाने वाले पांचवें उपाय के बारे में। दोस्तों, आपकी कुंडली में अगर गुरु की स्थिति खराब है तो इससे विवाह में बाधाएं आ सकती है। ऐसे में किसी ज्योतिष से सलाह लेकर गुरुवार का व्रत करना चाहिए और केले के पेड़ की पूजा करनी चाहिए। इससे विवाह बाधा दूर होने के साथ ही धन की आवक भी शुरू हो जाती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ उपाय जिन्हें गुरुवार के दिन कर आप अपने जीवन के गाड़ी को दोबारा पटरी पर ला सकते हैं, जिससे आपके जीवन में पैसों की समस्या दूर हो जाएंगी और मां लक्ष्मी का वास सदैव आपके जीवन में बना रहेगा। ओम महालक्ष्मय नमो नमः। धन्यवाद।